नमस्कार दोस्तों, रामकला से दोस्तों, pratapgarhblogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा बत्तख हमारे ज़्यादा अंडा दें उसके लिए हमें क्या देना चाहिए। आज हम दोस्तों बत्तख पालन के फार्म पर आए हैं, जो कि जंगल में अपना फार्म बनाया जाता है उनका खुद का। इनके पास लगभग अभी 2000 बत्तख हैं, जो कि अंडे भी दे रहे हैं काफ़ी बत्तख। तो उनका जो अंडा होता है रेगुलर बना रहे और लगातार अंडा देती रहें, अंडा देना बंद ना करें, उसके लिए भी व्यवस्था किया गया है। उसके लिए आप देखेंगे यहाँ पर दाना भी रखा गया है। तो इसमें क्या-क्या वो लोग मिक्स करके रखे हैं अपने Battakh se jyada ande पाने के लिए, सबको दोस्तों इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आएँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपके मन में कोई सवाल है, कोई सुझाव है, नीचे कमेंट ज़रूर करें। अगर हम दोस्तों बात करते हैं बत्तख जो है ज़्यादा अंडे कैसे पाएँ, तो उनके पास से दोस्तों हमें जो जानकारी मिली है, आप देख पाएंगे दोस्तों कि इसमें बर्तन में जो है पानी है और रखा गया है कुछ चीज़ें, और यहाँ पर देखेंगे धान भी जो है बाहर रखा गया है। उनका मानना यही है कि धान जो हम खिलाते हैं इनसे जो है, जो है हमारी बत्तख मादा जो हैं अंडा लगातार देती हैं और ज़्यादा समय तक अंडे देती हैं। जो उनका एक लिमिट होता है, लिमिट के अनुसार अन-, अंडे रेगुलर देती रहती हैं। अब बात आती है दोस्तों जो इसमें रखा गया है टब जिसे कहते हैं, लोहे का टब है, और यहाँ पर देखें काफ़ी बत्तख इनके पास पड़े हैं, जो कि सभी जो है नर भी हैं मादा भी हैं। तो यहाँ पर जो टब में रखा गया है बर्तन में पानी है और उसमें दोस्तों किनकी रखा गया है, जो राइस मिल के में मिलता है किनकी, तो उस किनकी को एक टब में जो है लगभग 3 किलो 2.5 किलो रख करके उसमें 4 लीटर या 5 लीटर पानी जितना भी आता है भर देते हैं। थोड़ा इनको 10-15 मिनट पहले ही भर दिया जाता है, कभी-कभी आधा घंटा पहले उसमें भिगो दिया जाता है। भिगोने के बाद जो है जो भी इनकी बतखें देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी बतख हैं, 1000 बतख वहाँ पर हैं और 1000 बतख यहाँ पर जो हैं, अ, पड़ी हैं इनकी 2000, जो कि काफ़ी बड़ा इनका फार्म है। तो उसमें किनकी रखा गया है वही खिला करके उनकी उनसे जो है अंडे ज़्यादा लेते हैं। अगर आप लोग भी अंडे ज़्यादा लेते हैं तो इसी तरह से आप लोग भी कर सकते हैं।